अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी hostel essential. But before heading over to the main topic, मैं आपके साथ कुछ इंस्ट्रक्शंस शेयर करना चाहूँगी। जिन स्टूडेंट्स का hostel लिस्ट में नेम नहीं आया वो इतनी जल्दी हार नहीं माने, वो अपने डिपार्टमेंट के जो स्टूडेंट एडवाइज़र्स हैं, हर डिपार्टमेंट में एक स्टूडेंट एडवाइज़र होते हैं टीचर, तो आप उनसे कम्युनिकेट करें, अपना इशू जो है वो उनके साथ शेयर करें और वो उनके थ्रू आप hostel में एप्लीकेशन सबमिट करवाएं या उनसे हो सके तो आप एक कॉल करवा लें, तो आपका ये इशू जो है रिज़ॉल्व हो सकता है। अगर आपके रूममेट्स आपसे सीनियर्स हैं तो आप उनकी रिस्पेक्ट ज़रूर करें, लेकिन अगर आपके सीनियर्स आप पे अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस मुसल्लत कर रही हैं then you can complain against them. आप रूम अटेंडेंट्स जो हैं उनको कंप्लेन करें because you are paying for your place, this is your place. Hostel में आप किसी से भी डर डर के नहीं रहें क्योंकि ये आपकी प्लेस है और आप इसके लिए पे कर रहे हैं। और जो यूनिवर्सिटी की फ्रेंडशिप्स हैं उससे ज़्यादा सोच समझ कर आप hostel की फ्रेंडशिप्स करें, क्योंकि ये जब आप यूनिवर्सिटी से थके हारे आते हैं तो आपके लिए पीस ऑफ माइंड और एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। These were the basic instructions. Let's head over to the main topic, that is hostel essentials. यहाँ hostel के मेस हॉल में आपको प्लेटर्स अवेलेबल होंगे, लेकिन जो बेसिक यूटेंसिल्स होते हैं लाइक प्लेट्स, ग्लास, स्पून, ये आपके पास होने चाहिए जब आप hostel में आते हैं। वाईफाई की फैसिलिटी हॉल कौंसिल टू और थ्री में अवेलेबल है, लेकिन हॉल कौंसिल फोर में वाईफाई की फैसिलिटी नहीं है। उसके अलावा जो गीज़र्स हैं वो हॉल कौंसिल टू, थ्री एंड फोर सभी में मौजूद हैं। ओवन्स जो हैं वो हॉल कौंसिल टू एंड थ्री में हैं, जबकि हॉल कौंसिल फोर में ओवन्स नहीं हैं। हर रूम में कबर्ड्स हैं जो कि हर स्टूडेंट को एक एक प्रोवाइड की गई है। उसके अलावा जो स्टडी टेबल्स और चेयर्स हैं वो हॉल कौंसिल फोर में है, जबकि हॉल कौंसिल टू एंड थ्री में स्टडी टेबल्स और चेयर्स की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है। किचन अवेलेबल है, किचन में आप कुकिंग कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट बना सकते हैं। हॉल कौंसिल टू, थ्री एंड फोर सभी हॉल कौंसिल्स में फ्रीज़र्स अवेलेबल हैं। हर फ्लोर के लिए एक फ्रीज़र जो है वो रिज़र्व होता है, लेकिन इतने सारे बच्चों में वो एक फ्रीज़र कोई काम नहीं करता। वॉशिंग मशीन की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, लेकिन वो ऑलमोस्ट ख़राब ही रहती है। आयरन स्टैंड्स हर hostel में अवेलेबल हैं, लेकिन आपको आयरन जो है वो अपना लेके आना पड़ेगा। इसके अलावा मैट्रेस या गद्दा और उसके अलावा bed cover, pillow, blender, basic utensils जो होते हैं और वाटर बॉटल या आपको अपनी कबर्ड के लिए लॉक लेके आना चाहिए, क्योंकि hostel में जहाँ इतने लोग रहते हैं हर तरह के लोग होते हैं, तो यहाँ पे चोरियाँ भी काफ़ी होती हैं। इवन यहाँ पे कैमरास मौजूद हैं, लेकिन कैमरास होने के बावजूद यहाँ पे आए रोज़ जो है वो चोरियाँ हो रही होती हैं। तो आप कहीं भी जाएँ, यूनिवर्सिटी जा रहे हैं या अपने रूम से बाहर किसी दोस्त की तरफ जा रहे हैं तो आप अपनी कबर्ड को लॉक करके जाएं। Your security is your own responsibility, so be very careful. Her department में स्टूडेंट एडवाइज़र हैं, वो सब स्टूडेंट्स को इक्वली डील करते हैं। आप एक दफ़ा दोबारा बताती चलूँ कि जिन स्टूडेंट्स का hostel की लिस्ट में नेम नहीं आया वो अपने स्टूडेंट एडवाइज़र के थ्रू कांटेक्ट करें hostel में। हो सकता है कि उनके बिहाफ पे आपको hostel में स्पेस मिल जाए। अगर आपको hostel में स्पेस नहीं मिलती तो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको प्राइवेट हॉस्टल्स का भी ज़रूर बताऊंगी कि GC यूनिवर्सिटी के पास कौन से प्राइवेट हॉस्टल्स हैं, क्योंकि मैं काफ़ी सारे जो तकरीबन जितने भी GC यूनिवर्सिटी के पास हैं वो सब हॉस्टल्स विज़िट कर चुकी हूँ और एक्सपीरियंस भी कर चुकी हूँ। तो मैं आपके साथ उनकी डिटेल्स शेयर करूँगी और आपको बताऊँगी कि आपको कौन सा hostel वहाँ पे अवेल करना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आपके Hostel essentials के रिलेटेड सारी क्वेरीज जो हैं वो क्लियर हो चुकी होंगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।